हेलो एवरिवन आज की वीडियो में हमारा टोपिक है डिरेक्ट एंड इन्वर्स पर्पोर्शन तो सबसे कहले हम देखते हैं कि डिरेक्ट पर्पोर्शन क्या होता है देखे अगर हमारे पास कोई दो चीज़ें माले यह एक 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 है और एक वाई है तो अगर एक्स इंक्री निचाले हम और तEMA है हम आदी एक्स ईक्रीज हो है और उसके साथ साथ वांभी डिक्रीज हो रहे है जब इस तरह की कंडिशन आती है तो से मुलता है डिरेक्ट पर्पोर्शन यैसे अगर हम हमें दिया हो कि एक पएन की कोस्ट हमारे पास 5 रूपीज है यह कोस्ट है टिक पैन में है ठीक है अगर 2 पैन की कोस्ट हमारे बास तो कितनी होगी 10 रुपीज अगर 1 की 5 है तो 2 की 10 होगी इसी तरह अगर 3 पैन की कोस्ट निकाले हम तो हमें मिलेगी 15 रुपीज 4 पैन की कोस्ट निकाले हमें तो हम मिलेगी 20 रुपीज जैसे जैसे पैनों की संख्या बढ़ती जा रही है वैसे वैसे उनका प्राइस जो उनकी कोस्ट है वो भी बढ़ती जा रही है यानि जितने ज़ादा पैन होगे उतने ही ज़ादा रुपीज में वो आएंगे तो दोनों चीजे साथ में increase हो रही है तो जब इस तरह की situation हो तो हमसे direct proportion बोलते हैं अगर हम decrease की बात करें तो अगर हमें 4 pen की value दी हो 20 रुपीज और हमें 1 की निकाल ले तो 4 की 20 है तो 1 की कम ही होगी तो यानि जब pen की संख्या घट रही है तो उसके जो total price है वो भी कम हो रहा है यानि जब वो increase हो रहे हैं तो साथ में हो रहे है decrease हो रहे हैं तो वो भी साथ में हो रहे हैं तो इसे हम बोलते है direct proportion और हम इसको लिखते हैं कैसे अगर हमें लिखना है कि x is direct proportion to y तो हम इसके लिए ये वाला sign यूज करते हैं और हम लिखते हैं x is direct proportional to y और ये किसके equal होता है अगर हमें इस तरह से दिया हो कि x is direct proportional to y तो हम इसको लिख सकते हैं x is equal to m y अब यहाँ पे जो m है वो है constant terms है देखें अगर हम इन दोनों का ratio निकाले इस case में अगर हम ratio निकाले तो हमारे पास होगा 1 ratio 5 और अगर हम इन दोनों का ratio निकाले 2 ratio 10 तो उसको simplest form में convert करेंगे 2 1s are 2, 2 5s are 10 तो भी हमारे ratio 1 5 आएगी अगर हम इन दोनों की ratio निकाले तो भी हमारे पास 1 5 आएगी इसको उन cut करेंगे 3 1s are 3 3 5s are 15 यानि जब हम इन का ratio निकालते हैं तो वो ratio same ही रहती है इसकी ratio निकालो इसकी निकालो या इसकी निकालो किसी की भी निकालो तो उनकी ratio same ही रहेगी तो इसलिए हम लिखते हैं कि x is equal to m y यहाँ पर जो m यह constant terms है तो यह होते हमारे direct proportion और अगर हम बात करें inverse proportion की inverse proportion में क्या होता है कि अगर हमारे पास जैसे अगर हमें दिया हो कि हमारे पास total 6,000 रूपीज है और हमें इन 6,000 रूपीज में 40 रूपीज 40 रूपीज कोस्ट इस बुक्स लेगी आनी है तो 6,000 रूपीज में कितनी रूपीज की अगर एक बुक्स होगी तो कितनी रूपीज रूपीज इसको इससे डिवाइड करेंगे बुक्स निकल जाएंगी इसी तरह अगर हमें दिया हो हमें बोला जाए कि 40 रूपीज की ना लेके हम 50 रूपीज पर कोस्ट की बुक लेए तो बुक्स कितनी आएंगी टोटल रूपीज 6,000 ही है तो हमारी बुक्स आएंगी 120 तो जैसे ही बुक्स का प्राइस जादा हुआ तो बुक्स की जो संख्या है वो कम हो गई तो इसे हम बोलते हैं inverse proportion तो बुक्स कितनी होगी हमारी 120 इसी तरह अगर हम कहें कि हमें जो बुक्स चाहिए वो 60 रूपीज की होने चाहिए तो हमारी बुक्स कितनी आएंगी 6,000 रूपीज में 100 बुक्स यानि जैसे जैसे हमारा बुक्स का प्राइस बढ़ता जा रहा है हमारी बुको की जो संख्य है वो कम होते जा रही है इस कंडिशन में हम बोलते हैं कि वो inverse proportion में है यानि अगर यह x है और यह y है तो हम बोलते हैं x is direct sorry inverse proportion to y means x is equal to 1 by y और यहाँ पे हमारी constant term आएगी तो इसको हम इस तरह चे लिखते हैं और यहाँ पे आएगा x is direct proportion inverse proportion to y इसके लिए हम इस तरह से लिखते हैं और इसके लिए हम इस तरह से लिखते हैं अब देखें यहाँ पे जब हम इसकी ratio इसके साथ निकालते हैं यानि हमने निकाली 40 ratio 50 तो हमारे पास आएगा 4 ratio 5 और जब हम इन दोनों की ratio निकालते हैं तो हमारे पास आएगा 150 ratio 120 और जब हम इसको solve करेंगे तो यहाँ से आएगा 3 5s of 15 and 3 4s of 12 अब इन दोनों की ratio में क्या difference है यहाँ पे ratio 4, ratio 5 है यहाँ पे 5 ratio 4 है यहाँ इसका उल्टा है इसी तरह अगर हम इन दोनों की ratio निकाले 50 ratio 60 और तो हमें मिलेगी 5 ratio 6 और जब हम इन दोनों की ratio निकाले तो हमें मिलेगा 120 ratio 100 तो जब हम इसको solve करेंगे तो हमारे पास आएगा 6 ratio 5 2 6 is 12 and 2 5 is 10 तो यहाँ पे भी ratio क्या होगे से उल्टी होगे तो inverse proportion में ऐसे ही होगा कि जो ratio आएगी वो उल्टी आएगी आद देखे यहाँ पे जो हमने इनकी ratio निकाले लेकिन अगर हम इसको इससे multiply करें यानि जब हम 40 multiply 150 करेंगे तो हमें मिलेगा 6000 इसी तरह जब हम 50 को multiply करेंगे 120 से तो भी हमारे पास आएगा 6000 और अगर हम 60 को multiply करेंगे 100 से तब भी आएगा हमारे पास 6000 तो यहां से हमें क्या मिला अगर यह हमारी X1 है यह हमारी X2 है यहículos X3 है यह हमारे Y1 यह हमार Y2 है यह हमלא V3 है तो यहां से हमिंत की X1 into Y1 X1 into Y1 is equal to X2 into Y2 जब हम इसको S同 करेंगे तो हमीहां से मिलेगा एकस वन by X2 is equal to y2 by Y1 तो इसका use करेंगे हम अपने questions को solve करने में इसी तरह यहाँ था हमारे पास कि जो यह ratio होती है हमारी मालने जिए अगर यह हमारा x1 है यह हमारा x2 है यह हमारा y1 है यह हमारा y2 यह जो y के correspondence है वो यह है तो x के corresponding है वो यह है तो अगर हम x1 ratio x2 लिखें तो किसके एक वल है y1 ratio y2 के तो इसको हम x1 by x2 भी लिख सकते हैं और इसको हम y1 by y2 भी लिख सकते हैं अब इसको हम solve करेंगे तो यहाँ से हमारे पास आएगा x1 into y2 is equal to y1 into x2 तो जो हम अपने इस तरह के question को solve करेंगे देक परकोशन में तो इसको use करेंगे और जो हम inverse proportion को use करेंगे तो करेंगे question तो इसको use करेंगे अब उनको example की हाल से समझते हैं अब यहाँ भी मारे पास question है कि a machine in a softing factory fills 840 bottles in 6 hours how many bottles will it fill in 5 hours यानि एक softing factory में एक machine 840 bottle को 6 hours में फिल करती है तो हमारे पास bottles कितनी हुई 840 और time कितना है हमारे पास 6 hours और how many bottles will it fill in 5 hours हमें बताना है कि 5 hours में इसको कितनी bottles को fill करेंगे अब देखेंगे कि यह direct proportion का है या inverse proportion का है अब यहाँ पर हमें देखेंगे जो machine है वो 840 bottle को 6 hours में फिल करती है तो 5 hours में कम bottle fill करेंगी जितना ज्यादा time increase होगा तो bottle की जो बोटल की जो संख्या है जो value बढ़ती जाएगी तो यानि यह हमारा inverse proportion का sorry direct proportion का question है direct proportion में हमारे पास क्या होता है कि अगर हम इसको x1 माने इसको x2 माने इसको y1 माने और इसको y2 माने तो direct proportion में क्या होता है कि x1 ratio y1 equal होता है x2 ratio y2 के तो x1 हमारे पास 840 y1 है हमारे पास 6 x2 हमें निकालना है तो उसको x मान लेंगे और y2 हमारे पास 5 इसको हम लिख सकते है 840 by 6 इसको हम लिख सकते है x by 5 अब यहां से हम close multiply करेंगे तो मारे पास आएगा 840 into 5 by 6 is equal to x इसको cut करेंगे 6 बंज़ा 6, 2 6, 4, 24 0 multiply 5 इसको multiply करेंगे तो मारे पास आएगा 5, 0, 0, 0 5, 4, 22 5 बंज़ा 5 7 यानि 700 bottles तो अगर time ज़्यादा था तो ज़्यादा bottles फिल हुई time कम था तो कम bottle फिल हुई यह था हमारा depth proportion का example अब एक example और देखते है अब इस question में में दिया है कि farmer has enough food to feed 20 animals in his cattle for 6 days यानि उसके पास जो animals है वो 20 है animal है 20 है और जो उसके लिए food है उसके पास for 6 days का है यह जो कहता है कि how long would the food last if there were 10 more animals यानि अगर 10 animals और आजाए यानि अगर 20 तो पहले सही थे 10 और और आजाए तो कितने और जाएंगे 30 तो total animal हो गए 30 तो आम हमें बताना है कि जो food है वो कितने दिन जाद चलेगा कितने दिन तक चलेगा अब देखे जो 20 animal थे तो food 6 day के लिए चलता था लेकिन अगर animal जादा होंगे यानि वो जादा खाएंगे जादा food खाएंगे तो वो कम दिन चलेगा यानि यहाँ पे जो यह example है हमारा inverse proportion का है तो हमें यहाँ पे इसकी value निकालनी है क्या ही वो कितने दिन तक चलेगा खाना अब हमें पता है कि inverse proportion में मारे पास क्या होता है कि इसकी ratio इसके साथ उल्टी होती है इसकी ratio इसके साथ यानि यहाँ पे जब हमारा formula था उसको use करेंगे कि x1 x1 into y1 equal होता है x2 into y2 के अब यहाँ पे x1 हमारा 20 है y1 हमारा 6 है x2 30 है और y2 को हम x माल लेंगे अब इसको multiply करेंगे solve करेंगे तो यहाँ पे अगर 20 into 6 30 इदर आ जाएगा तो यहाँ पे हमारे पे x की value आ जाएग 0 से 0 cancel 3 तू जा 6 और x की value यहाँ से आगी मरबास 4 यानि जो वो food था वो 4 days तक चलेगा अब देखें अगर animal जाद होगे तो वो भोजन कम दिन चलेगा यानि जो यह inverse proportion का question होता है उसमें हम यह वाला formula यूज करते हैं इसकी multiply इसके साथ equal to इसकी multiply इसके साथ लेकिन जो direct proportion को होता है उसमें क्या होता है कि इसकी ratio इसके साथ equal होगी इसकी ratio इसके साथ तो जब हम direct proportion को solve करेंगे इस formula को use करेंगे और जब indirect वाले को use करेंगे तो इस formula को use करेंगे आज की वीडियो में इतना ही thank you झाले करेंगे